Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 8th of December 2023. तो गाइस आज है तारीख 8 दिसंबर 2023 और है फ्राइडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। यह वीडियो UPSC और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलो शुभारंभ करते हैं, बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, हर रोज़ मॉर्निंग में राइट टाइम 5 बजे आपको यह वीडियो इसी चैनल पर मिल जाता है। तो आज कौन कौन समय पर वीडियो में प्रेजेंट हो चुका है नीचे लाइव चैट में ज़रूर से मेंशन करना। दोस्तों इस लेक्चर में हम लोग मेजरली Indian Express के ऊपर फोकस करते हैं, लेकिन इसके साथ साथ जितने भी बाकी सारे इंपॉर्टेंट सोर्सेस हैं जैसे PIB, Down to Earth, Live Mint, सभी के न्यूज़ आर्टिकल्स को प्रॉपर बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में कवर करते हैं। इस लेक्चर का एंड बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको मिस मत करना, क्योंकि वीडियो के एंड में हम लोग डेली बेसिस पे MCQs की प्रैक्टिस करते हैं, जो कि आपके कंसंट्रेशन पावर के साथ साथ आपके कॉन्फिडेंस को भी इंक्रीज करेगा। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले एक और इंपॉर्टेंट बात, अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ वगैरह चाहिए तो फटाफट टेलीग्राम पर जाओ, वहाँ पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education UPSC, आपको ये टेलीग्राम चैनल मिलेगा। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। और अगर आप मेरे साथ में पर्सनली जुड़ना चाहते हो तो फटाफट इंस्टाग्राम पर भी जाना होगा, वहाँ पे फिर से लिखना होगा Deepak Yadav Education, मेरा प्रोफाइल मिलेगा, जहाँ पे ऑलरेडी 14,000 से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के हम लोग अपने इस पर्टिकुलर सेशन को। सबसे पहला आर्टिकल हमारा GS paper number 3 defence and security के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ पर बात की जा रही है पिलाटस PC seven M K two के बारे में। तो दोस्तों आपको नीचे फोटो में जो ये एयरक्राफ्ट दिख रहा है ये इसी का नाम है। तो हाल ही में क्या हुआ, इस एयरक्राफ्ट का जो ट्रेनर वाला वर्जन होता है जिससे ट्रेनिंग दी जाती है, वो एयरक्राफ्ट तेलंगाना के अंदर में क्रैश हो गया, जिसमें दो इंडियन एयरफोर्स के जो हमारे जवान हैं उनकी जान चली गई है। इस वजह से दोस्तों ये Pilatus PC seven M K two news में बना हुआ है। तो यहाँ पे आप देख पाओगे ये जो न्यूज़ है ये तो आपका एक सोर्स है कि हाँ आपने क्या पढ़ना है। अब प्रीलिम्स के लिए जो फैक्चुअल डेटा है दोस्तों वो इस Pilatus P C seven M K two से बन सकती है। सबसे पहली चीज़ ये क्या है, तो ये एक प्रकार का ट्रेनर एयरक्राफ्ट है जिससे ट्रेनिंग वगैरह प्रोवाइड करवाई जाती है। इसके जो विंग है वो लोएस्ट लेवल पर है, टर्बोप्रॉप एयरक्राफ्ट है, और इसके अंदर जो सीटिंग है, बैठने का जो तरीका है दोस्तों वो थोड़ा अलग है। जो फ्रंट वाली सीट होती है वो बेसिकली वो पर्सन बैठता है जिसको ट्रेनिंग देनी है, और इसके पीछे एक और सीट होती है जिसके ऊपर इंस्ट्रक्टर बैठता है, यानी कि वो इंस्ट्रक्टर बताता रहता है सामने वाले व्यक्ति को भाई ऐसे ऐसे करके ये प्लेन चलाना है, समझ गए, ये एयरक्राफ्ट रन करना है। तो इस तरीके से ट्रेनिंग दी जाती है इस पर्टिकुलर एयरक्राफ्ट से। अब दोस्तों यहाँ पे जो ओरिजिनल वाला एयरक्राफ्ट है वो 1970s से ही वर्क कर रहा है, लेकिन जो यहाँ पर MK2 वाला जो ये नया वाला वर्जन है इसको 1990s के अंदर में इंट्रोड्यूस किया गया था। नया एयर फ्रेम वगैरह बना दिया था, इसके अंदर कुछ और नई चीज़ें ऐड कर दी गई थी, जिस तरीके से यहाँ पर तैयार करने के बाद में कुछ इस तरीके से यहाँ पर इसका लुक नज़र आया।
समझ गए। अब इसके अंदर में दोस्तों टर्बो प्रॉप इंजन लगाया गया है। इसकी जो मैक्सिमम स्पीड है वो 412 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड आपको देखने को मिल सकती है। 10,000 की मीटर की ऊंचाई तक यहाँ पर यह हमारा एयरक्राफ्ट उड़ सकता है। इसकी रेंज कितनी है, कितनी दूर तक उड़ सकता है, तो 1200 किलोमीटर का रेंज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। कितना है ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, 1200 किलोमीटर की रेंज इसकी नज़र आती है बिना किसी एक्सटर्नल टैंक के। ठीक है, यानी कि आप कह सकते हो आराम से 4 घंटे की फ्लाइंग टाइम भी इसकी देखने को मिल जाती है। और आज के समय पर हमारे पास में 75 कितने 75 ये पिलेटस P7 MK2 aircraft हमारी सर्विस में नज़र आते हैं, इंडियन एयरफोर्स के पास में है। और इसमें से कुछ ट्रेनर वाले एयरक्राफ्ट हैं। ट्रेनर वाला जो एयरक्राफ्ट है दोस्तों उसको इस तरीके से तैयार किया गया है कि वो पर्सन को ट्रेनिंग दे सके। एक व्यक्ति पीछे से बैठ के आगे वाले व्यक्ति को समझाता रहे, भाई नहीं ये ऐसे चलाना है, ये इस तरीके से चलाना है, तो वो इंस्ट्रक्ट करता रहेगा, गाइड करता रहेगा और जो नॉर्मल व्यक्ति है वो सीखता रहेगा जिसने पहले नहीं चलाया है। तो जो ट्रेनर वाला एयरक्राफ्ट होता है दोस्तों ज़्यादा कॉम्प्लेक्स सिस्टम नहीं होता, इसमें सारी चीज़ें आसान होती हैं, इतना कॉम्प्लेक्स इसको नहीं बनाया जाता है ताकि यहाँ पे एक इंसान को जिसको हम ट्रेनिंग दे रहे हैं वो आराम से इसको सीख सके। समझ गए। और ये जो ट्रेनर वाले एयरक्राफ्ट होते हैं ये काफ़ी सस्ते भी होते हैं क्योंकि इसके अंदर वेपन्स वगैरह या बाकी सारी जो एक्स्ट्रा चीज़ें जो ऐड होनी होती है वो नहीं होती हैं। ठीक है, ये केवल और केवल यहाँ पे सीखने के लिए यूज़ किया जा रहा है। समझ गए। तो ध्यान रखना इसके बारे में एग्जैक्टली क्या है। अगला article GS paper number 3 environment के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ पे बात की जा रही है ग्लोबल ड्राफ्ट स्नैपशॉट रिपोर्ट के बारे में। तो दोस्तों एक रिपोर्ट है जो कि बताती है कि कहाँ कहाँ पर सूखा पड़ता चले जा रहा है, नदियाँ को पानी कम होता हुआ नजर आ रहा है और ये कहीं ना कहीं एक चिंताजनक बात पूरे दुनिया भर के लिए देखने को मिल जाती है। हुआ क्या है मैं आपको एक एक करके समझाता हूँ। पहले तो एक रिपोर्ट आती है, उस रिपोर्ट का नाम है ग्लोबल ड्राफ्ट स्नैपशॉट रिपोर्ट। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये ध्यान रखना है, इस रिपोर्ट को लॉन्च किसने किया है। तो रिपोर्ट को लॉन्च करने वाली बॉडी है UNCCD। इसकी फुल फॉर्म है United Nation Convention to Combat Desertification. जो सूखा पड़ा हुआ है बेसिकली उससे लड़ने के लिए दोस्तों यहाँ पर ये पर्टिकुलर बॉडी है जो कि इस रिपोर्ट को रिलीज करती है। तो अभी ये रिपोर्ट यहाँ पर आती है जिसने ये मेंशन किया कि कई सारी जगह पर जो सूखा पड़ रहा है उसकी वजह से हमारे समाज में बहुत ज़्यादा लॉस हो रहे हैं, इकोनॉमिक लॉस हो रहे हैं, बहुत सारे लोगों के ऊपर बुरा असर पड़ रहा है क्योंकि कई सारे एरिया में अफ्रीकन कंट्रीज में पानी जिस जिस एरिया में खत्म हुआ लोगों को वहां से आगे बढ़ना पड़ा, किसी और जगह पर जाना पड़ा रहने के लिए, दूसरी जगह पर शिफ्ट होना पड़ा क्योंकि पानी बहुत एसेंशियल है सभी लोगों के लिए। तो ये जो रिपोर्ट है इसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स है, ज़रा ये भी देख लेते हैं। पहले एग्रीकल्चर और फॉरेस्ट को लेकर ये रिपोर्ट बात करता है। इस रिपोर्ट का कहना है कि 70% जो सीरियल क्रॉप्स हैं दोस्तों ये 2016 से लेकर 18 के बीच में बर्बाद हो गई। ये फसलें 70% इस प्रकार की सीरियल की फसलें बर्बाद हो गई। रीज़न क्या था? सूखा पड़ना।
33% लॉस हुआ है ग्रेजिंग लैंड में हमारे साउथ अफ्रीका में। रीज़न क्या था? सूखा पड़ना। इतना ही नहीं, पिछले मतलब कह सकते हो कि काफ़ी समय से जो बारिश का सीज़न होता है अफ्रीका में, पिछले 5 सीज़न से वो बारिश फेलियर में जा रही है, इतने बड़े लेवल पर नहीं हो रही है, जितनी रिक्वायरमेंट है नहीं हो रही है। और स्पेशली हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अंदर बारिश का बहुत बड़ा फेलियर देखने को मिला है, जिसकी वजह से दोस्तों इतना भयानक यहाँ पे सूखा पड़ा है जितना पिछले 40 सालों में नहीं पड़ा। और इतना सूखा पड़ने की वजह से फसल कहाँ से उगेगी, कोई एग्रीकल्चर कैसे हो पाएगा? अभी एग्रीकल्चर करने में फसल लगाने बहुत पानी चाहिए होता है, सिंचाई करने के लिए चाहिए होता है, समझ गए। तो जब फसल प्रॉपर नहीं आ पा रही है तो इससे इन्फ्लेशन भी नज़र आ रहा है। तो अभी हम बात कर रहे थे सबसे बुरे हालत किसके हैं, हॉर्न ऑफ अफ्रीका के। तो ये आपको पूरा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट नज़र आएगा। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में ये जो पोर्शन आपको दिख रहा है दोस्तों, एक सींग की तरह दिख रहा होगा, इसी को हम लोग हॉर्न ऑफ अफ्रीका का नाम देते हैं। हॉर्न ऑफ अफ्रीका में वैसे तो केवल 4 देश ही काउंट होते हैं, जिसको आप याद रख सकते हो एक शॉर्ट फॉर्म से, जिसको बोला जाता है सीड। सीड की क्या फुल फॉर्म है? एस से हो गया हमारा सोमालिया, ई से हो गया हमारा इथियोपिया, और दूसरे वाले ई से हो गया एरिट्रिया, और डी से हो गया जीबीटी। तो दोस्तों ये जो पोर्शन है स्पेशली ये काउंट होता है हमारे हॉर्न ऑफ अफ्रीका में। इन वाले एरियाज में बहुत बुरा हाल है, स्पेशली एरिट्रिया में तो बहुत ही बुरा हाल आपको नजर आएगा फूड को लेकर। इथियोपिया के ये वाला जो पोर्शन है, यहाँ पे लोग कई कई दिनों तक भूखे सो रहे हैं, किस दिन खाना मिल रहा है किस दिन नहीं मिल पा रहा है। एक मेजर रीज़न यहाँ पर इसके पीछे का ड्राफ्ट भी है और बाकी इनके कुछ इंटरनल इश्यूज भी हैं, लेकिन ड्राफ्ट भी एक मेजर कारण है। अफ्रीका के अंदर ये सूखा पड़ने की वजह से पिछले 50 सालों में अगर बात करें तो 70 बिलियन यूएस डॉलर्स का लॉस हुआ है, घाटा हुआ है। अब दुनिया में सूखे पड़ने की वजह से वाटर की कंडीशन क्या है, जरा ये भी डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों जो हमारी राइन नदी है, यहाँ पर 2022 में जो पानी का लेवल है वो बहुत ही ज़्यादा गिरा, जिसके चक्कर में जो हमारा जहाज़ वगैरह है वो भी नहीं जा सकता, या जहाज़ के ऊपर में कार्गो की कैपेसिटी हमें कम करनी होगी। राइन नदी जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा यूरोप के अंदर में, इस तरीके से आपको ये नज़र आएगी, समझ गए, जो कि नॉर्थ सी के साथ में आगे जाकर कनेक्ट हो जाती है। क्लियर हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे राइन नदी की बात छोड़ते हैं, उसके अलावा चाइना की एक नदी है यांगसे रिवर। अब यांगसे रिवर को अगर आप लोग मैप में देखना चाहोगे तो ये है वो, ठीक है, ये रही यहाँ पर चाइना की यांगसे रिवर। अब दोस्तों ये जो नदी आपको दिख रही है यांगसे नदी, इसका क्या मामला है? बोला यह जा रहा है कि इस नदी के अंदर भी पिछले कुछ सालों में पानी पानी का लेवल कम हुआ, और उस पानी के लेवल के कम होने की वजह से लगभग 5 मिलियन लोग, 50 लाख लोगों की ज़िंदगी के ऊपर एक बुरा असर पड़ा है, जो कि यहाँ पर इस नदी के आसपास रह रहे थे। फिर बात आती है सोशल डायमेंशंस की। 85%, 85% जो लोग हैं दोस्तों वो कहीं ना कहीं इस सूखे से बहुत ज़्यादा पीड़ित हो चुके हैं, और वो जो लोग रह रहे हैं, 85% जो लोग हैं पूरे दुनिया में, वो लो या मिडिल इनकम कंट्री से बिलोंग कर रहे हैं। ऐसे देश जहाँ पे लोगों की जो आय है या उनकी जो आ, कह सकते हो कंडीशन है वो इतनी अच्छी नहीं है, समझ गए। तो दोस्तों ये यहाँ पर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, एक ड्राफ्ट, सूखा पड़ना और गर्मी पड़ने की वजह से हीट वेव आना और बारिश का पैटर्न चेंज होना आना।
अब ये स्थिति किसने बताई है? एक रिपोर्ट के माध्यम से हमको पता चली है। उस रिपोर्ट को किसने रिलीज किया है? United Nation Convention to Combat Desertification. तो इस पर्टिकुलर बॉडी के बारे में कुछ बातें जान लेते हैं जो कि प्रीलिम्स में आपसे डायरेक्टली पूछे जा सकती हैं। तो ये जो U N C C D है, ये हमारा कह सकते हो कि जो तीन कन्वेंशंस थे, एक मैं आपको बताऊं मीटिंग हुई थी 1992 में अर्थ समिट, ये सम्मेलन हुआ कहाँ पे? ब्राजील में रियो डे जेनेरियो के अंदर। तो इसी सम्मेलन में तीन बड़े बड़े अग्रीमेंट्स करे गए, जिसमें से एक कन्वेंशन दोस्तों, एक अग्रीमेंट यहाँ पर ये वाला भी था, समझ गए। तो ये वाला अग्रीमेंट क्या बात करता है? सूखे को टैकल करने की बात करता है। बाकी जो दो थे, एक क्लाइमेट चेंज की बात करता है और एक बायोडाइवर्सिटी की बात करता है, ठीक है। अब दोस्तों इस कन्वेंशन के अंदर कितने कंट्रीज थे जो कि इसका हिस्सा बने? 197 पार्टीज यहाँ पर इसका हिस्सा बनती हैं, ठीक है। और 196 कंट्रीज, जो 196 कंट्री पार्टी हैं वैसे तो पूरी की पूरी, और एक हमारा पूरा यूरोपियन यूनियन, ये सब जो है आप कह सकते हो इसका हिस्सा है, जिनका मेन काम है प्रॉपर रूल्स एंड रेगुलेशंस को लेकर चलना, जिससे कि यहाँ पर जो डेजर्टिफिकेशन हो रहा है, लगातार सूखा पड़ रहा है, जो नॉर्मल एरियाज है वो भी रेगिस्तान बनते चले जा रहे हैं, उस प्रॉब्लम से लड़ कर निकलना। समझ गए? वही चीज़ें यहाँ पर रिपीट कर दी गई हैं, कुछ ज़्यादा खास बात, कुछ एक्स्ट्रा नई चीज़ यहाँ पे आपको नहीं मिलेगी। आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर। दोस्तों अगले आर्टिकल पर बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है यार उसको प्रेस कर दिया करो। एक छोटा सा टारगेट होता है हमारा 2000 लाइक्स का, प्लीज़ आप इतना तो पहुंचा सकते हो ना, आपके लिए फ्री है वो लाइक, आपसे कोई चार्ज थोड़ा लिया जा रहा है। आप लाइक के बटन पर प्रेस करोगे, मुझे, मेरी पूरी टीम को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है। नाउ यहाँ पे हम लोग बात करते हैं अगले आर्टिकल की, जिसमें चर्चा हो रही है इंटरनेशनल सोशल सिक्योरिटी एसोसिएशन के बारे में, जिसको शॉर्ट फॉर्म में I S S A के नाम से भी हम लोग जानते हैं, ठीक है, जो कि हमारी सोसाइटी की, हमारी समाज की सुरक्षा के बारे में बात करता है। तो हाल ही में क्या होता है, एम्प्लॉयज़ स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन, जिसको ई एस I C बोलते हैं, ये अपने आप में एक बॉडी है। इस बॉडी को अवार्ड मिला है, कौन सा अवार्ड मिला है? International Social Security Association Vision zero twenty twenty three का अवार्ड मिला है। ये अवार्ड मिलने की वजह से दोस्तों ये बॉडी भी न्यूज़ में है और साथ ही साथ में ये इंटरनेशनल सोशल सिक्योरिटी एसोसिएशन भी न्यूज़ में है, क्योंकि अभी हाल ही में ट्वेंटी थर्ड जो वर्ल्ड कांग्रेस मीटिंग चल रही थी सेफ्टी और हेल्थ को लेकर, वो अभी हुई है मीटिंग ऑस्ट्रेलिया के अंदर में, उस दौरान इस पर्टिकुलर बॉडी को यह अवार्ड दिया गया। तो क्या है आखिरकार इंटरनेशनल सोशल सिक्योरिटी एसोसिएशन, आओ उसके बारे में जानते हैं। दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अंतर्राष्ट्रीय संस्थान है ये, और जिसका मेन काम क्या है, हमारी जो सामाजिक सुरक्षा है दोस्तों उसको साथ में लेकर आना। और समाज की सुरक्षा करने के लिए जितने भी अलग-अलग एजेंसीज हैं, जितने भी अलग-अलग संगठन हैं दुनिया में, उनको एक साथ लेकर आना, ये इसका मेन काम है।
ठीक है, तो सोशल सिक्योरिटी को प्रमोट करता है ये। इस बॉडी को 1927 में बनाया गया था और किस ऑर्गेनाइजेशन के अंडर में बनाया गया था ये ध्यान रखना, international labour organisation, very very important. जहां पे बोलता हूं मैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, उस उस चीज़ को ज़्यादा गौर से सुना करो, क्योंकि क्वेश्चन अगर बना एग्जामिनेशन में तो शायद उसी टॉपिक से बन जाए। तो इसको फाउंड किया गया था 1927 में, किस बॉडी के तहत? इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के तहत दोस्तों इसको यहाँ पे फाउंड किया गया। समझ गए। इसके अंदर 320 अलग अलग मेंबर इंस्टीट्यूशंस हैं जो कि 160 अलग अलग देशों से बिलोंग करते हैं। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जेनेवा में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट अगेन। ठीक है, इसका मेन काम क्या है? इंफॉर्मेशन बहुत सारी एक्सेस करना। अब यहाँ पर इंफॉर्मेशन ये प्रोवाइड करवाता है, बेसिकली एक्सपर्ट एडवाइस देता है, बिजनेस स्टैंडर्ड्स, गाइडलाइंस वगैरह यहाँ पर जारी करना, जिससे कि सोशल सिक्योरिटी के सिस्टम्स को प्रमोट किया जा सके दुनिया भर के अंदर। समझ गए। तो ये वाला अवार्ड किसको दिया गया? एम्प्लॉयज स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन को, क्योंकि ये बॉडी भी इसी तरीके का काम कर रही है। अब ये बॉडी क्या है ये भी जरा सा जान लेते हैं, प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। ये एक स्टैचुरी कॉर्पोरेट बॉडी है। स्टैचुरी मतलब इसको एक कानून लॉ के माध्यम से बनाया गया है। उस लॉ का नाम है ईएसआई एक्ट 1948। ये जो बॉडी है इसका मेन काम क्या है, इसका जो मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो ये है इस पूरे के पूरे एम्प्लॉयज स्टेट इंश्योरेंस स्कीम को कंट्रोल करना, इसके एडमिनिस्टर करना। इसका मेन हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली के अंदर में। अब इस बॉडी के अंदर दोस्तों पूरा कॉम्पोजिशन है। कॉम्पोजिशन मतलब बहुत सारे अलग अलग यहाँ पर मेंबर्स इसका हिस्सा हैं। सबसे पहले इसके चेयरमैन कौन है? वो होते हैं यूनियन मिनिस्टर ऑफ लेबर। बाकी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो यहाँ पर इसका एक डायरेक्टर जनरल को अपॉइंट करती है और वो director general as a chief executive officer यानी सीईओ की तरह काम करता है इस ईएसआईसी बॉडी के अंदर में। बाकी ईएसआईसी बॉडी के अंदर में कुछ और मेंबर्स भी होते हैं, आपको देखने को मिलेंगे, employers, employees, central and state government का रोल, ठीक है, पार्लियामेंट के रिप्रेजेंटेटिव्स, मेडिकल प्रोफेशनल के रिप्रेजेंटेटिव्स, ये सभी लोग दोस्तों यहाँ पे नजर आते हैं। और इसी बॉडी से संबंधित एक कमेटी आती है, स्टैंडिंग कमेटी। इस स्टैंडिंग कमेटी को यहाँ पर बनाया गया है कैसे? जो ईएसआईसी के जो ये मेंबर्स हैं ना दोस्तों, इन्हीं मेंबर्स को साथ में लेकर यहाँ पर ये इस कमेटी तैयार की गई। इन्हीं मेंबर को साथ में ली, कुछ मेंबर्स को ऐड किया और कमेटी बना ली। और इस कमेटी के पास में मेन पावर यह है कि ये जो पर्टिकुलर बॉडी है ईएसआईसी, इसका जो भी काम है उसको थोड़ा सा कंट्रोल करना, इसके कार्य को यहाँ पर प्रॉपरली आगे बढ़ाना। समझ गए। अब यहाँ पर जो सेक्रेटरी हैं मिनिस्ट्री ऑफ लेबर, जो सेक्रेटरी होते हैं, सेक्रेटरी इसके मिनिस्ट्री ऑफ लेबर जो हैं, वही यहाँ पर स्टैंडिंग कमेटी के मेन चेयरमैन होते हैं। और बाकी जो डायरेक्टर जनरल होते हैं, डायरेक्टर जनरल जिसको सरकार अपॉइंट करती है, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको पढ़ाया था, वही डायरेक्टर जनरल इस ईएसआईसी के जो डायरेक्टर जनरल है बेसिकली वो यहाँ पर इसी स्टैंडिंग कमेटी के एक्स ऑफिशियो मेंबर भी हैं। यानी वो तो इस बॉडी के डायरेक्टर जनरल भी हैं, साथ ही साथ में इस कमेटी के एक सदस्य भी हैं।
समझ गए? बाकी इस स्टैंडिंग कमेटी के जो दूसरे बाकी मेंबर्स हैं उनको नॉमिनेट और इलेक्ट किया जाता है इसी पर्टिकुलर बॉडी के अंदर से, यानी एम्प्लॉयज़ स्टाफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन के लोगों में से ही। इनमें से अपॉइंट कर लेंगे, नॉमिनेट कर लेंगे। और जो नॉमिनेटेड मेंबर्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसमें से तीन मेंबर होंगे हमारे सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के, तीन मेंबर्स होंगे रिप्रेजेंटेटिव एम्प्लॉयर्स एंड एम्प्लॉयज़ और वन मेंबर रिप्रेजेंटिंग पार्लियामेंट और मेडिकल प्रोफेशन। ये सब नॉमिनेटेड मेंबर्स होंगे। इतनी गहराई में जानने की ज़रूरत नहीं है। ये मोटा मोटा ध्यान रखना कि आखिरकार ई एस आई सी का मेन कॉम्पोजिशन क्या है, चेयरमैन और साथ ही साथ में डायरेक्टर जनरल के बारे में इतना ध्यान रखने की ज़रूरत है। फिलहाल आर्टिकल पूरा न्यूज़ में है तो हमें पूरा डिस्कस करना ज़रूरी है। अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में दोस्तों क्लाइमेट क्लब के बारे में डिस्कशन किया गया है। तो हाल ही में जो क्लाइमेट क्लब है इसको लॉन्च किया गया। अभी जो 28वां कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी का मीटिंग चला दुबई में, है ना, उसी दौरान यहाँ पे एक क्लब को लॉन्च कर लिया गया। अब ये जो क्लब है इसको लीड कर रही है आज के समय पर दो कंट्रीज, दो कंट्रीज चेयरमैन है इसके, को चेयर हैं, जर्मनी और चिली। ये आप देख पाओगे क्लाइमेट क्लब बनाया गया, ये जर्मनी ये चिली के लीडर, दोनों यहाँ पर लीड कर रहे हैं दोस्तों इस क्लाइमेट क्लब को। रिसेंटली ये बॉडी बनकर आई है, ध्यान रखना, इसको लॉन्च किया गया है। और इस बॉडी को 36 अलग अलग देशों का सपोर्ट मिला है, जिसमें कीनिया, यूरोपियन यूनियन, स्विट्जरलैंड और बाकी कुछ और देश भी हैं। इस बॉडी को क्यों बनाया गया? इसका मेन पर्पस था जो इंडस्ट्रीज आज के समय पर कार्बन रिलीज कर रही हैं, पोल्यूशन कर रही हैं, उनको डीकार्बोनाइज करना, उस पोल्यूशन को कंट्रोल करना, पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए इंपॉर्टेंट नीतियों के ऊपर काम करना, या फिर जो डेवलप्ड इकोनॉमीज़ हैं दोस्तों, इमर्जिंग इकोनॉमीज़ हैं, उनको एक सपोर्ट प्रोवाइड करवाने का काम करना। तो इस क्लब के अंदर में जो एक्टिविटीज़ हैं इनको तीन अलग अलग सेक्शन में डिवाइड किया गया है। पहला, यहाँ पर मेन मकसद होगा जो क्लाइमेट चेंज को लेकर कैसे हम कम इसको, इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को कैसे कम कर सकते हैं, इसको लेकर प्रॉपर पॉलिसीज लेकर आना, इंडस्ट्रीज में कैसा बदलाव किया जा सकता है, प्लस जो इंटरनेशनल कोऑपरेशन है, पार्टनरशिप है, उसको बढ़ाना, उसको बूस्ट करना, ये इसका मेन पर्पज़ है, जिससे साथ में मिलकर पोल्यूशन को कंट्रोल कर सकें। और दो कंट्रीज दोस्तों यहाँ पर इसको चेयर करा करेंगे और दो साल का उनका टेन्योर होगा। नाउ ये जो अभी यहाँ पर क्लब तैयार हुआ है इसको इस साल चेयर कर रही हैं जर्मनी और चिली, ये दोनों साथ में इसके को चेयर हैं, ध्यान रखना। समझ गए, क्लियर हो गया। अब दोस्तों यहाँ पर जो मेंबर्स होंगे इसके अंदर में, उनका मेन काम क्या होगा भाई, इस बॉडी का जो भी काम वगैरह है उसको अप्रूव करना, बजट अप्रूव करना, अमेंडमेंट्स करना। फिर आने वाले समय पर क्या होगा, इसका एक स्टीयरिंग ग्रुप भी बनाया जाएगा, इसमें से ही एक अलग से ग्रुप तैयार हो जाएगा। उस ग्रुप का भी मेन काम क्या होगा, उस ग्रुप का मेन काम होगा इस क्लब को सपोर्ट करना। लेकिन ये ग्रुप तभी बनेगा जब इसमें चालीस मेंबर हो जाएंगे। ठीक है, बात क्लियर हो गई।
और आज के समय पर दोस्तों यहाँ पर ये जो क्लाइमेट क्लब है इसको लेकर अगर हम बात करेंगे तो एक बॉडी है OECD, organisation of economic cooperation and development, और दूसरी है IEA यानी इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी। ये दोनों बॉडी ही क्या है, जॉइंट हेड ऑफ सेक्रेटेरिएट का काम कर रही हैं अभी के लिए इस बॉडी का। बाद में जो इसका सेक्रेटेरिएट वगैरह है वो सब बनाया जाए, इसका मेन हेडक्वार्टर वगैरह वो सब भी तैयार किया जाएगा। अभी बॉडी की शुरुआत है, कुछ और मेंबर्स इकट्ठे होंगे, उसके बाद जो भी चीज़ें होंगी वो बता दी जाएंगी। बट अभी के लिए ध्यान रखना कि क्लाइमेट क्लब को दो कंट्रीज़ लीड कर रही हैं, वो कौन कौन है, वो है यहाँ पर जर्मनी और चिली। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगले आर्टिकल में बात की जा रही है आईएनएस संधायक के बारे में। इंपॉर्टेंट है, न्यूज़ में काफ़ी ज़्यादा रहा है। अभी क्या है पूरा मैटर मैं आपको समझाता हूँ। एक पर्टिकुलर कंपनी है जिसका नाम है GRSE, आपने कई बार सुना होगा। GRSE की फुल फॉर्म है garden reach ship builders and engineers. तो इस बॉडी ने दोस्तों अभी हाल ही में, यानी कि जो अभी हमने इंडियन नेवी डे सेलिब्रेट किया 4 दिसंबर को, तो इंडियन इंडियन नेवी डे के अवसर पर ये आईएनएस इंडियन नेवल शिप संधायक हमारी इंडियन नेवी को सौंप दिया गया है इस पर्टिकुलर कंपनी के माध्यम से। ये यहाँ पे आप फोटो भी देख पाओगे, ये आईएनएस संधायक की फोटो है। ये जो आईएनएस संधायक, ये जो वेसल, ये जो जहाज़ आपको दिख रहा है जिस पे सभी लोग बैठे हैं, ये जहाज़ सर्वे करने वाला जहाज़ है, ठीक है। तो एक लार्जेस्ट सर्वे वेसल है जो कि इंडिया के अंदर बनाया गया। इसको हमने खुद से बनाया, GRSE नाम की जो बॉडी इसने खुद से तैयार किया है। और मैं आपको बता दूं इस प्रकार के वेसल्स हमारे पास में और भी हैं। और आईएनएस संध्याक नाम का एक और जहाज़ हमारे पास में हुआ करता था जिसको 1981 में लॉन्च किया गया था और 2021 में इसको समाप्त कर दिया गया। तो इसी के नाम से हमने दोबारा से एक जहाज़ बनाया जिसका मेन काम क्या होगा, सर्वे करना, ठीक है। तो इसके फीचर्स की बात करेंगे तो 110 मीटर का लंबा पूरा ये जहाज़ आपको एग्जैक्टली कुछ इस प्रकार से नजर आएगा, ठीक है। इसमें दो मैरीन डीजल इंजन्स लगे हुए हैं। उसके साथ साथ दोस्तों इसके अंदर ये पावर है कि जो कोस्टल एरियाज होते हैं, समुद्र के किनारे तट वाले रीजन है, वहाँ पर सर्वे करना, हाइड्रोग्राफिक सर्वे करना, पानी का सर्वे करना, है ना, ओशन से डेटा कलेक्ट करना, जोग्राफिकल डेटा कलेक्ट करना, ये सारा काम दोस्तों इस पर्टिकुलर जहाज़ का होने वाला है। इतने नहीं, ये जहाज़ इतना पावरफुल है कि इसके ऊपर आप हेलीकॉप्टर भी रख सकते हो, एक हेलीकॉप्टर को रख कर कैरी कर सकते हैं। या कहीं पर कोई ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस आता है या कोई डिजास्टर आता है, कोई मतलब बाढ़ वगैरह आती है, तो उस पर्टिकुलर जगह पर भी जाकर ये एक रेस्क्यू ऑपरेशन चला सकता है। इतना ही नहीं, ये पूरा जहाज़ एक हॉस्पिटल के जहाज़ की तरह काम कर सकता है, लोगों को ट्रीटमेंट भी प्रोवाइड करवा सकता है। तो ध्यान रखना आईएनएस संध्याक क्या है, आपसे पूछा जाएगा आईएनएस संध्याक क्या है, तो बता देना एक ऐसा जहाज़ है जिसका मेन काम है सर्वे करना, डीप वाटर यानी पानी की गहराई के अंदर में यहाँ पर कुछ सर्वे करना, जिसको हाइड्रोग्राफिक सर्वे बोलते हैं, या ओशन का डेटा कलेक्ट करना। अगले आर्टिकल पर आते हैं दोस्तों। नेक्स्ट आर्टिकल में एनसीआरबी के बारे में बात की जा रही है। कल भी मैंने The Hindu के वीडियो में आपको पढ़ाया था, क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो दोनों वीडियो में डिस्कस करेंगे। एनसीआरबी की फुल फॉर्म है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो। तो हाल ही में दोस्तों एनसीआरबी की रिपोर्ट आई है और बताया गया कि दिल्ली के अंदर में महिलाओं के अगेंस्ट जो क्राइम हो रहे हैं, जो अपराध हो रहे हैं, ये सबसे ज़्यादा नजर आए हैं 2022 में। सारे रिकॉर्ड टूट गए हैं। दिल्ली के अंदर सबसे ज़्यादा क्राइम देखने को मिले हैं महिलाओं के खिलाफ।
सबसे ज़्यादा एफआईआर भी इस प्रकार के केसेस में दिल्ली में नजर आए। तो इस वजह से यहाँ पर ये रिपोर्ट आती है। और यहाँ पर ना हमारे एग्जाम के लिए एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो है एनसीआरबी, ये आपने पता ही होना चाहिए। एनसीआरबी नाम की जो बॉडी है इसको बनाया गया था 1986 में, ठीक है। इसका मेन काम क्या है? रिपोजिटरी ऑफ इंफॉर्मेशन की तरह काम करना। जितने भी बड़े बड़े क्राइम हो रहे हैं, अपराध हो रहे हैं, क्रिमिनल्स हैं, उनका सब इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करके रखना। इकट्ठा कर करके फिर उसके बाद में साल के अंत में यहाँ पर एक रिपोर्ट पब्लिश करते हैं। जैसा हम लोग यहाँ पर देखते हैं भी एनसीआरबी की प्रॉपरली एनुअल रिपोर्ट आई जहाँ पे बताया जाता है पूरे साल में कितने कितने क्राइम्स हुए हैं। दोस्तों ये जो एनसीआरबी है ये कौन से मंत्रालय के अंडर में आता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये आता है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में। इस बॉडी को बनाया गया था, एक टंडन कमेटी आई थी, फिर उसके बाद में नेशनल पुलिस कमीशन आया। तो इस तरीके के दोस्तों यहाँ पे जो अलग अलग बॉडीज़ हैं उन्होंने रिकमेंड किया कि हमारे पास में एक ऐसी बॉडी होनी चाहिए एनसीआरबी की तरह। देन फाइनली यहाँ पर एनसीआरबी के नाम की बॉडी को बनाया गया। तो एनसीआरबी आज के समय पर क्या कर रहा है? क्राइम का जो डेटा है उसको कलेक्ट कर रहा है, उसको एनालाइज कर रहा है और हम सबको प्रोवाइड करवा रहा है। और वो सारा का सारा डेटा यूज़ किया जाता है क्राइम्स को टैकल करने के लिए, क्राइम्स को इन्वेस्टिगेट करने के लिए, क्रिमिनल्स के बारे में यहाँ पर जानकारी निकालने के लिए। इसका जो हेडक्वार्टर है एनसीआरबी का वो न्यू दिल्ली के अंदर में है। फिर उसके बाद में बोला जा रहा है साल 2009 में जो एनसीआरबी है इसके पास में मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी आई कि ये क्या करेगा, ये सीसीटीएनएस प्रोजेक्ट को लागू करेगा। ये प्रोजेक्ट है crime criminal tracking network system, एक प्रकार का ऐसा सिस्टम बनाना जिससे जो अपराध हैं और जो अपराधी हैं, अपराध है और जो अपराधी हैं उन सबको यहाँ पर ट्रैक करना। और इस प्रोजेक्ट ने लगभग 15,000 पुलिस स्टेशन और 6,000 हाई ऑफिसेस को हमारे देश में एक साथ जोड़ दिया। सब मिलकर यहाँ पे क्राइम्स जो हैं उसके ऊपर शिकंजा कर सकें। और 2017 में एनसीआरबी ने लॉन्च किया national digital police portal, online portal, जहाँ पे पुलिस ऑफिसर्स क्या कर सकते हैं, कोई भी क्रिमिनल को या उसकी कंप्लेंट जो है वहाँ पर देख सकते हैं। समझ गए? यहाँ पे सिटीजन्स को पावर मिलती है, सिटीजन्स के पास में यहाँ पे पावर है कि वो ऑनलाइन कंप्लेंट वगैरह फाइल कर सकते हैं। क्लियर हो गया? इतना ही नहीं, ये जो ब्यूरो है इसके पास में ये भी पावर है कि नेशनल डेटाबेस, जो हमारा पूरा देश के स्तर का डेटा है, सेक्सुअल केसेस का जो डेटा है वो भी यहाँ पर ये मैनेज कर सके। ये जो पर्टिकुलर बॉडी है इसको central nodal agency to manage करके यहाँ पर कुछ नाम दिया गया। मतलब इसका मेन काम क्या है, साइबर क्राइम फ्रॉड्स वगैरह उसको रेगुलेट करना, चाइल्ड पोर्नोग्राफी को यहाँ पर कंट्रोल करना। ठीक है, ये बात ध्यान में रखना है। उसके अलावा दोस्तों ये जो एनसीआरबी है ये कई सारे प्रकार के डेटा को आपस में कंपाइल करती है। बहुत सारी जो रिपोर्ट्स है वो रिलीज करने का काम करता है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो। वो कौन कौन सी रिपोर्ट है? तो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा क्राइम इन इंडिया रिपोर्ट, ये एनसीआरबी लाता है। एक्सीडेंटल डेथ एंड सुसाइड्स, भाई एक्सीडेंट्स की वजह से कितनी मृत्यु हुई है, सुसाइड्स की वजह से कितनी मृत्यु हुई है, तो वो यहाँ पर डेटा लाता है। ये प्रेजेंट स्टैटिस्टिक्स, हमारी जेलों की क्या स्थिति है वो यहाँ पर डेटा, ये सारे प्रकार के जो डेटा है, ये जो सारी रिपोर्ट्स है वो एनसीआरबी लाता है। ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि भाई बताओ एक्सीडेंटल डेथ एंड सुसाइड की रिपोर्ट कौन लाता है, तो सही उत्तर क्या है, वो है एनसीआरबी। क्लियर हो गया? मज़ा आ रहा है, बहुत कुछ आपको जानने को मिल रहा है छोटे से वीडियो में, एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन के साथ में। आगे आते हैं।
नाउ दोस्तों आते हैं अपने थंबनेल वाले आर्टिकल पर। अब थंबनेल में मेंशन किया गया है डबल हम्प्ड कैमल कैमल्स के बारे में, जो ऊंट है बेसिकली, और ऊंट के बेसिकली मतलब जो कुबड़ होता है, आप देखते होंगे ऊंट के ऊपर कुबड़ सा नज़र आता है ना। जनरली आपने देखा होगा ऊंट के ऊपर एक ही कुबड़ नज़र आता है, एक कुबड़ वाला, लेकिन यहाँ पर दो कुबड़ वाला यहाँ पर ऊंट आपको देखने को मिलेगा। इसी दो कुबड़ वाले ऊंट को हम लोग बोलते हैं डबल हम्प्ड कैमल। तो दोस्तों अभी ये कैमल चर्चाओं में आ चुका है और इसके बारे में बेसिक चीज़ें पता होनी चाहिए, हमारे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हुआ क्या, हमारी आर्मी ने हाल ही में ये जो डबल हम दो कुबड़ वाला जो कैमल है दोस्तों, इसको लद्दाख में तैनात कर दिया है ताकि जो हमारी सेना है वो उनकी सपोर्ट कर सके। उनको सामान पहाड़ों पे चढ़ाना होता है, है ना, उस चीज़ में यहाँ पर ये कैमल सपोर्ट कर सके, क्योंकि यहाँ पर दो कुबड़ जो है ना इसका यूज़ किया जाता है बहुत सारा, इस पर सामान जो है आराम से रखा जा सकता है। इनके पैरों में बहुत जान होती है जो कि यहाँ पर ऊपर जो हिल एरियाज है वहाँ पर भी ये चढ़ सकते हैं। तो हमारे जवान की सहायताओं के लिए दोस्तों यहाँ पर ये इनका यूज़ के दौरान इनको तैनात कर दिया गया है ताकि एक लॉजिस्टिकल सपोर्ट प्रोवाइड करवाएंगे। तो लद्दाख में यही चीन की एक चिंताएं चिंताओं को बढ़ाने के लिए दोस्तों ये जो कैमल है इसका यूज़ किया जा रहा है, क्योंकि आपको पता है लद्दाख वाले रीजन में इंडिया चाइना के बीच में जो स्टैंड ऑफ है वो लंबे समय से जारी है, जिसकी वजह से जो इशूज़ है वो यहाँ पर नजर आ रहे हैं और हमें भी अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना होगा। नाउ सवाल यह है कि डबल हम्ड कैमल्स के बारे में थोड़ा डिटेल डिस्कस करेंगे। सबसे पहली चीज़ दोस्तों, इस कैमल को हम एक और नाम से जानते हैं और ज़्यादातर अगर क्वेश्चन पूछे गए हैं इतिहास में तो इसी नाम से पूछे गए हैं, वो है नाम बैक्टीरियन कैमल। यहीं पे हम कंफ्यूज हो जाएंगे क्योंकि हमने तो डबल हम्प पढ़ा था, तो ध्यान रखना बैक्टीरियन कैमल डबल हम्प दोनों एक ही हैं। इनके दो कुबड़ होते हैं इनके बैक के ऊपर में, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर इनका साइंटिफिक नेम है कैमेलियस बैक्टीरियनस। ये कहाँ पे पाए जाते हैं? ये दो कुबड़ वाले जो कैमल हैं ये पाए जाते हैं सेंट्रल एशिया के अंदर में। सेंट्रल एशिया, अफ्रीका अमेरिका नहीं, एशिया। अब सेंट्रल एशिया में स्पेशली बात करें अफगानिस्तान से चाइना तक और मंगोलिया के अंदर भी, प्लस यहाँ पे जो गोबी डेजर्ट पड़ता है यहाँ पे एग्जैक्टली आप देख पाओगे मंगोलिया चाइना के बीच में गोबी डेजर्ट है इस वाले रीजन में, ऊपर अफगानिस्तान में और इंडिया के ऊपर लद्दाख वाले रीजन में, ठीक है। तो इन दो कुबड़ वाले ऊँट की जो थोड़ी सी संख्या है ना वो हमारे लद्दाख में जो नुब्रा वैली है वहाँ पर भी पाई जाती है, पहाड़ी इलाकों में। अब इन ऊँट के फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। दस फीट तक इनकी ऊंचाई होती है, दस फीट तक लंबे होते हैं, इनका वजन कभी-कभी एक हज़ार किलोग्राम तक भी होता है। ये साइज़ में एक कुबड़ वाले से छोटे होते हैं, एक कुबड़ वाला साइज़ में थोड़ा बड़ा होता है, समझ गए। इनका जो फर वगैरह इनके शरीर के ऊपर वो डार्क ब्राउन कलर का है, फर थोड़ा ज़्यादा होता है क्योंकि ठंड से बचाया जा सके। और अभी आप देख पाओगे ऊपर चाइना में भी ठंड है, उसके बाद में यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया इंडिया में स्पेशली लद्दाख वाले रीजन में वहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा ठंड रहती है, ठीक है। तो उस पर्टिकुलर रीजन में यहाँ पर ये जो आ, हमारे कैमल्स हैं वो आराम से रह सकते हैं, इनके ऊपर इतना सारा फर देखने को मिलता है। इनकी जो पूरा जीवन है वो पचास साल का होता है ऐसा बोला जाता है, और हमेशा ये झुंड में चलते हैं, छः से बीस अलग मतलब हमेशा रहते ही हैं। इनकी डाइट की बात करेंगे तो ओमनीवोरस होता है, मांस और कह सकते हो घास फूस दोनों खाने का काम करते हैं, लेकिन प्राइमरीली हर्बीवोर ही होते हैं, ज़्यादातर यहाँ पर ये घास वगैरह ही खाते हैं।
अब आता है सबसे मेन पॉइंट, कंजर्वेशन स्टेटस। तो दोस्तों यहाँ पे इस हम्ड बैक डबल वाले, डबल हम्ड बैक वाले ऊंट को आईयूसीएन के रेड लिस्ट में क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है। क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखने का मतलब है ये जो प्रजाति है बहुत ही ज़्यादा खतरे में है, इसको एक सुरक्षा देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर यहाँ पे कुछ ही नंबर में ये कैमल्स बचे हुए हैं और यहाँ पे अगर ये भी खत्म हो जाते हैं तो उनकी संख्या पूरी तरह से विलुप्त हो जाएगी दुनिया से। तो इसको बोलते हैं क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में होना। नाउ फाइनली आते हैं हम लोग अपने क्वेश्चन प्रैक्टिस की तरफ। आई होप आप लोगों ने बहुत अच्छे से सभी आर्टिकल्स को कंसंट्रेशन से सुना होगा। चेक करते हैं कितने कंसंट्रेटेड, कितने फोकस्ड थे आप पूरे लेक्चर के दौरान। प्रीलिम्स रैपिड फायर का क्वेश्चन नंबर वन, आईएनएस संध्याक हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है, इसको किस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है बताओ। Option number A submarine warfare, coastal surveillance, survey या फिर हाइड्रोग्राफिक ऑपरेशन चलाने के लिए, या फिर एयरबोर्न रिकनेसेंस। तो बताओ इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए। बहुत ही सरल सा क्वेश्चन आपको ये नजर आएगा। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं दोस्तों। यहाँ पे बात की जा रही है एनसीआरबी के बारे में, that is National Crime Records Bureau. इसको लेकर तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, बताना है इनमें से कितने स्टेटमेंट सही है, हाउ मैनी पूछा गया है। तो पहला, ये जो एनसीआरबी है ये क्या करता है, इन्फॉर्मेशन का कलेक्शन करता है, क्राइम्स और क्रिमिनल्स को लेकर इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करता है। दूसरा, ये जो बॉडी है ये Union Ministry of Statistics and Programme Implementation के अंदर में आती है। थर्ड बोलता है कि ये जो पर्टिकुलर एनसीआरबी है ये नेशनल डेटाबेस सेक्सुअल ऑफेंडर्स को लेकर भी मेंटेन करता है। तो बताओ तीनों स्टेटमेंट्स में से कितने स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन नंबर ए केवल एक, बी केवल दो, सी तीनों सही है, या डी सब गलत हैं। ना दोस्तों अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है डबल हम्ड कैमल्स के बारे में। तो डबल हम्ड कैमल्स को लेकर दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला बोलता है ये जो कैमल है ये केवल और केवल वेस्ट अफ्रीका के अंदर पाए जाते हैं। सेकंड स्टेटमेंट बोलता है इन डबल हम्ड कैमल्स को हमने आईयूसीएन के रेड लिस्ट में क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में कवर किया गया है। तो बताओ दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन नंबर ए केवल एक, option number B two only, option number C दोनों सही हैं, या ऑप्शन नंबर डी सब गलत हैं, मतलब दोनों गलत हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग सा, इंटरनेशनल सोशल सिक्योरिटी एसोसिएशन ये जो बॉडी है ये कौन से बॉडी के अंडर में काम करती है? Option number A International Monetary Fund के अंदर में, या बी वर्ल्ड बैंक के अंदर में, या सी इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के अंडर में, या डी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के अंदर में। तो बताओ इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है ग्लोबल ड्राफ्ट स्नैपशॉट रिपोर्ट हाल ही में न्यूज में देखने को मिली है, इस रिपोर्ट को किसने लॉन्च किया है? Option number A United Nation Convention to Combat Desertification, या बी जी ट्वेंटी, या बी जी सेवन, या फिर डी ब्रिक्स ने। तो बताओ इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए। अगेन सिंपल क्वेश्चन। अगला एक और सरल सा क्वेश्चन दोस्तों, यहाँ पे आपसे पिलाटस P C seven M K two को लेकर दो स्टेटमेंट्स देकर पूछा गया है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला, क्या ये एक ट्रेनर एयरक्राफ्ट है हमारे इंडियन एयरफोर्स का? दूसरा, इस एयरक्राफ्ट की रेंज बारह सौ किलोमीटर है। तो बताओ दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। Option number A one only, B two only, C दोनों सही है, या डी दोनों के दोनों गलत हैं।
तो दोस्तों ये था हमारा पर्टिकुलर डिस्कशन। आई होप आपको मज़ा आया होगा, बहुत सारी जानकारी आपको मिली होगी। नाउ अब एक एक करके सभी क्वेश्चंस के आंसर्स को देखना हम शुरू करेंगे ताकि आप चेक कर सको, मैच कर सको आपने कितने क्वेश्चन सही किए और कितने गलत किए हैं। तो चलिए आखिरी क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। यहाँ पे आपसे पूछा गया है पिलेटस P C seven M K two को लेकर बताओ, दो स्टेटमेंट हैं, दोनों में से कौन सा सही है? तो दोनों के दोनों सही हैं कि भाई बिल्कुल एक ट्रेनर एयरक्राफ्ट है इंडियन एयरफोर्स का और इसकी रेंज बारह सौ किलोमीटर है। Both one and two is the correct answer. फिर आपसे पूछा गया ग्लोबल ड्राफ्ट स्नैपशॉट रिपोर्ट को लेकर बताओ ये रिपोर्ट किसने लॉन्च की है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर है United Nation Convention to Combat Desertification. फिर आपसे पूछा गया इंटरनेशनल सोशल सिक्योरिटी एसोसिएशन किसके अंतर तहत काम करता है? तो वो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के अंडर काम करता है। फिर उसके बाद आपसे पूछा गया डबल हम्ड कैमल्स को लेकर बताओ दोनों स्टेटमेंट्स में से कौन सा सही है? केवल सेकंड वाला सही है, पहला वाला गलत है। क्यों? पहला वाला बोलता है ये कैमल्स वेस्ट अफ्रीका वाले रीजन्स में देखने को मिलते हैं, ऐसा नहीं है दोस्तों, सेंट्रल एशिया वाले रीजन में देखने को मिलते हैं, आपको बताया गया था। दूसरा वाला स्टेटमेंट सही है, हाँ इनको आईयूसीएन के अंदर में क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है। फिर अगले प्रश्न में आपसे पूछा गया एनसीआरबी को लेकर बताओ तीन स्टेटमेंट है, इनमें से कितने सही है? केवल दो सही है, एक गलत है। पहला सही है, हाँ बिल्कुल सही है, क्योंकि ये क्राइम को लेकर सारा डेटा कलेक्ट करता है। दूसरा सही है, नहीं, दूसरा गलत है। क्यों? यह मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक्स के अंडर में नहीं आता, ये आता है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में, तो दूसरा वाला गलत है। तीसरा वाला अगेन सही है, क्योंकि ये बॉडी हमारा नेशनल जो डेटाबेस है सेक्सुअल ऑफेंडर्स को लेकर उसको भी मेंटेन करने का काम करती है। फिर अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था आईएनएस संधायक हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है, इसको किस लिए यूज़ किया जाता है? तो सही उत्तर है option number C, hydrographic operations के लिए, स्पेशली यहाँ पर जो हमारी ओशंस हैं उसका डेटा कलेक्ट करने के लिए। तो आई होप दोस्तों यहाँ पे आपने मैक्सिमम क्वेश्चंस या सभी क्वेश्चंस को बिल्कुल सही सही अटेम्प्ट किया होगा। तो फाइनली क्या स्कोर आया है आपका, जरा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से मेंशन करना। नाउ इसी के साथ में करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।